जोहार संगी साथी, तोहरे के अपन YouTube channel bound to education में हन तोहरे सबके स्वागत है। आज हम लोग पंचपरगनिया का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक को स्टार्ट करने वाले हैं, इंजोत उपन्यास, जो कि आपके आने वाले परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक होने वाला है। क्योंकि इस बार जो सीजीएल का syllabus दिया गया है या फिर jssc के तमाम ग्रेजुएशन लेवल के परीक्षाओं का syllabus दिया गया है, उसमें स्पेशली इस पुस्तक का जिक्र किया गया है। इसीलिए समझ करके चलिए, इस पुस्तक से 10 से अधिक क्वेश्चन आपके आने वाले परीक्षा में बनने वाले हैं। मिनिमम 10 क्वेश्चन तो बनेंगे ही बनेंगे, उससे ज़्यादा भी क्वेश्चन रह सकते हैं। इसके हर एक चैप्टर से इतने सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। लगभग लगभग एक चैप्टर से 100 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल सकते हैं, जो कि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। इसीलिए आज के इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर से देखने का प्रयास कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। सामने के बेल का आइकन को भी प्रेस करके रख सकते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक करें। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे तो हम भी आपको भविष्य में सपोर्ट करते रहेंगे। दोस्तों, अगर आपको पंचपरगनिया के किसी भी बुक का पीडीएफ चाहिए, किसी भी एग्जाम से संबंधित, तो हमसे contact कर सकते हैं। नीचे telegram I'd का लिंक मिल जाएगा, उसमें आप मुझसे contact कर सकते हैं, या फिर WhatsApp नंबर भी दिया गया है। याद रखेंगे, कृपया मैसेज करेंगे, कॉल करने का प्रयास नहीं कीजिएगा, मेरे पास बहुत ही कम समय रहता है। ठीक है, चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का जो पुस्तक होने वाला है इंजोत उपन्यास, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। इंजोत उपन्यास लिखा गया है पंचपरगनिया के सुप्रसिद्ध लेखक राजकिशोर सिंह, जिनको कहा जाता है बुंडुआर, जिनको कहा जाता है पंचपरगनिया भाषा का उस्ताद। ये वास्तव में उस्ताद हैं, क्योंकि पंचपरगनिया के लेखनी का आप अगर इनके जो भी लेखनी है अगर आप उनका अध्ययन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि पंचपरगनिया के अन्य लेखकों से इनकी लेखनी कितनी अधिक डिफरेंट होती है। एक छोटे छोटे डिटेल्स पर ये फोकस करते हैं। जितने भी चरित्र होते हैं उन सभी चरित्रों का वर्णन बहुत ही अच्छी तरीके से करते हैं। इंजोत उपन्यास जब आप पढ़ेंगे तो एक प्रकार से ये लव स्टोरी है जिनका वर्णन बहुत ही अच्छी तरीके से किया गया है, जिसको आप लेखनी में परफेक्शन कह सकते हैं। साथ में आपको हमारे समाज की बुराइयों पर भी फोकस किया गया है, स्थिति का चित्रण अच्छी तरीके से किया गया है, सभी जगहों का चित्रण किया गया है। ये हमारे दिल के बहुत ही करीब है, क्योंकि यहाँ पे आपको हमारे पंच परगना के पांचों परगनाओं का जिक्र मिलते हैं। आपको पीपी के बुंडू का जिक्र मिलेगा, आपको बुंडू से राहे का जिक्र मिलेगा, राहे तथा पंच परगना के जितने भी परगना है, जितने भी गांव है, बहुत सारे गाँव का जिक्र मिलेगा, जहाँ पे आप छोटा से खेल के बड़े हुए हैं, जहाँ पे हम लोग साइकिल चलाया करते थे। ठीक है, उन सभी जगहों का यहाँ पे आपको जिक्र मिलने वाला है। इसीलिए बहुत ही इंटरेस्टिंग उपन्यास है। चलिए आज के इस उपन्यास को शुरू करते हैं।
दोस्तों, एक सीरियस टॉपिक पे बात करना था, एक मिनट का समय लगेगा, अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर आप डेली क्लास नहीं लेते हैं, या फिर पर्सनली मैसेज भी कर रहे थे कि क्लासेस डेली लिया कीजिए। देखिए, मुझे बहुत ही कम समय मिलता है, बहुत मुश्किल से समय निकाल करके मैं वीडियो बनाता हूँ। मेरे कोचिंग क्लासेस चलते हैं, जिसके कारण घर आने में लगभग लगभग नौ दस या फिर उससे भी ज़्यादा रात हो जाता है और फिर वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता है, और जो समय मिलता है उसी में वीडियो मैं बनाने का प्रयास करता हूँ। तो आपसे एक सजेशन चाहिए था, अगर आपको रेगुलर क्लासेस चाहिए, मुझे कुछ दिनों के लिए कोचिंग से ब्रेक लेना पड़ेगा और ऐसे में आपको कुछ कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, तभी ये पॉसिबल है। ठीक है, तो मैं सोच रहा था कि paid classes शुरू कर दूं, जिसमें एक से डेढ़ महीने में आपका पूरा पंचपरगनिया का syllabus कंप्लीट कर दूंगा। तो अगर आपको सजेशन देना है तो कमेंट में सजेशन दे सकते हैं, फीस की चिंता ना करें, फीस बहुत ही मिनिमम रहने वाला है। एक महीना का जितना आप कोचिंग में फ़ीस नहीं देते हैं उससे भी कम फीस यहाँ पे होने वाला है। तो अगर आपको paid classes चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो ही हम स्टार्ट करेंगे, नहीं तो स्टार्ट नहीं करेंगे, आप पे डिपेंड करता है। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं चैप्टर वन पे। तो आज का हमारा चैप्टर है इंजोत, जो कि पंचपरगनिया उपन्यास है, लिखा गया है राजकिशोर सिंह जी के द्वारा। सबसे पहला क्वेश्चन आपका यहीं पे बनता है। आप कॉपी और पेन साथ में रखें, जितने भी क्वेश्चन को मैं दोहराते हुए चलूँगा उन सारे क्वेश्चन को आप लिखते हुए चलिएगा। तो पहला क्वेश्चन यही हो गया कि इंजत जो उपन्यास लिखा गया है ये किनके द्वारा लिखा गया है? राजकिशोर सिंह, जिनको कहा जाता है बुंडवार या फिर उस्ताद कहा जाता है पंचपरगनिया में। ठीक है, प्रकाशन याद रखेंगे, पंचपरगनिया भाषा विकास केंद्रीय समिति बुंडू के द्वारा ये प्रकाशन किया गया है इस पुस्तक का, इसे भी याद रखेंगे, इससे भी क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, चलिए अब आते हैं पहला पार्ट जो कि है राम। गाँव नाम बसंतपुर, तबे लोकेक मुहे बसतपुरे कहते सुनल जायला। जाय होक बसंतपुर चाहे बसतपुर एके कथा एके। संजियारिक समय शैलेश अपन संगी गिलाक संगे बैस के गपशप करते हैं। अचकाय एकटा सुर लहरी वातावरणे भाइस उठ रहे बेटी छुआ सब केर गोलालेक। तो यहाँ पे हमें पहला दृश्य मिलता है इस उपन्यास का। यहाँ पे सबसे मेन कैरेक्टर जो है कहानी का, उनका भी जिक्र मिलता है। उनका क्या नाम है? शैलेश। ठीक है, जो कि अपने जितने भी दोस्त थे उनके साथ बैठे हुए हैं। यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट गांव का नाम मिलता है, कहाँ का ये कहानी है? बसंतपुर का। देखिए दोस्तों, यहाँ पे गांव का नाम है बसंतपुर, जिनको लोग यहाँ पे बसंतपुर ही कहा जाता है, क्योंकि पंचपरगनिया में अनुस्कार का जो उपयोग है वो बहुत ही मुश्किल से होता है, तो यहाँ पे बसंतपुर की जगह लोग बसंतपुर ही कहते हैं। जो भी हो, बसंतपुर चाहे बसंतपुर, बात एक ही है। आगे आपको बसंतपुर के जगह में बसंतपुर का ही जिक्र मिलेगा, इसीलिए शुरू में ही लेखक ने ये चीज़ कंफर्म कर दिया है कि बसंतपुर हो चाहे बसंतपुर हो, दोनों एक ही बात है। तो वे शाम के समय अपने सभी संगी साथियों के साथ बैठे हुए हैं। जिस प्रकार हम लोग संगी साथियों के साथ बैठ करके गपशप करते हैं, उसी प्रकार शैलेश अपने संगी साथियों के साथ बैठ करके शाम के समय में यहाँ पे बातचीत कर रहे हैं। अचानक उनको एक सुर लहरी का वातावरण सुनाई देता है, अर्थात कि कहीं से गाने का वहाँ पे स्वर उनको सुनाई देता है।
छुआ सोब केर घेंचालेक, तो यहाँ बेटी छुआ सोब केर घेंचालेक, तो यहाँ पे आ, कुछ बेटी छुआ को घेंचालेक अर्थात कि उनके गले से कुछ स्वर उनको सुनाई देता है। क्या स्वर सुनाई देता है, थोड़ा सा नीचे दिया गया है। चारो कोनाय पोखरे मा फूटे सालुक फूल, कोनो फूले लग्न धराय आइसो हे कुटुमेर बेटा, बैसो विधि साले हो लागनेर लगनेर लेहो गुहा पान, कोनो फूले लग्न धराय कोनो फूले बिहा गो, कोनो फूले होत विदाई, सालुक फूले लग्न धराय आकन फूले बिहा गो, पारस फूले होत विदाई। तो ये एक श्लोक लिया गया है, बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लगन के बारे में बात किया जा रहा है, कहीं से उनको एक स्वर लहरी सुनाई देता है। स्वर लहरी क्या है, तो ये स्वर लहरी सुनाई देता है, इसको थोड़ा सा याद रखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पे कहा गया है कोनो फूले लगन धराए, किसी फूल में लगन धराता है, किसी फूल में बिहा होता है, किसी फूल में विदाई होता है। तो अलग अलग फूल का यहाँ पे स्वभाव अलग अलग होता है। जैसे कि यहाँ पे याद रखेंगे, सालुक फूले लगन धराए, किस फूल में लगन धराता है, सालुक फूल में। आकोत फूले बिहागो, किस फूल में शादी होता है, आकोत फूल में। परास फूले हो, होत विदाई, परास फूल में क्या होता है, विदाई होता है। तो ये तीन चीज़ को याद रखेंगे, यहीं से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए यहाँ से कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है थोड़ा सा जान लेते हैं। सबसे पहले याद रखेंगे गाँव, जिस गाँव का वर्णन किया गया है वो कौन सा गाँव है, बसंतपुर है, ठीक है। वो गाँव कौन सा है, बसंतपुर है। थोड़ा सा इसको हाईलाइट करके रखेंगे। मेन कैरेक्टर का यहाँ पे नाम दिया गया है, मेन कैरेक्टर कौन है, शैलेश है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, और इस जो पंक्ति दिया गया है इससे यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है, सालुक फूले क्या धराता है, तो यहाँ पे लगन धराता है, ठीक है। आंकोत फूले बिहा होता है और परास फूले विदाई होता है। तो इन चीज़ों, तीनों चीज़ों को याद रखेंगे, इनसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे कहानी में। शैलेश अचकाय के दयाल बेटे देख रहे हैं, उनका एक दोस्त कौन है, दयाल। तो यहाँ पे एक दूसरे कैरेक्टर का नाम आता है दयाल। दयाल कोई रहे पलटन घरे आज लगन धराते हैं, परसों दिन उमने घरे बेटी के बियाह है के। तो यहाँ पे दयाल कह रहा है कि यहाँ पे पलटन घर में लगन धरा रहा है, अर्थात कि लगन हो रहा है, उनके बेटी का यहाँ पे ब्याह है। कब है, परसों दिन, ठीक है, परसों दिन उनके बेटी का ब्याह है। तो यहाँ पे याद रखेंगे शैलेश का एक दोस्त का जिक्र मिलता है दयाल, आगे और दो दोस्त का जिक्र मिलेगा जिसको हम लोग आगे देखेंगे। ऐसे तो शैलेश कोई धाव बसंतपुर पहिलो आवा जावा कोई रहे मिंतुक आज तक एतिक सुरे आर रोसे भिजल गीत सुने नी पाए रहे। तबे से जानत रहे जे बसंतपुर एक माटीटा गीत सुमरेक गढ़ है के। तो यहाँ पे इससे पहले भी जो हमारा कैरेक्टर है शैलेश, ये बसंतपुर आ चुका है, परंतु इस प्रकार का भिजोल गीत, रो, रोसे भिजोल गीत इस प्रकार का शैलेश इससे पहले नहीं सुना था, ठीक है। लेकिन वो पहले से ही जानता था कि बसंतपुर जो है ये गीत झूमर का गढ़ है। यहाँ पे हर एक बच्चे बच्चे के मुंह में गीत झूमर रहता है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत ही प्रसिद्ध जो झूमर गाने वाले हैं वो भी लोग रहते हैं। बसंतपुर एक नामटा एखन बसंतपुरे नामे ही पहचान जान आहे। बसंतपुर का जो नाम है अभी बसंतपुर के नाम से ही पहचाना जाता है। भूतकाल में बसंतपुर नीचे परगना रहे, एखन सिली परगनाय ओकर गिनती होइला।
लेकिन पहले क्या होता था, बसंतपुर पहले खुद ही एक परगना हुआ करता था, लेकिन अभी सिल्ली परगना के अंतर्गत ही बसंतपुर गांव का जिक्र हमें मिलता है। बुंडू लेक बसंतपुर पहुंचे हैं गाड़ी चाय के राहे। तो यहाँ पे देखिए ये लाइन बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो इस लाइन को याद रखने का प्रयास कीजिएगा। बुंडू लेक बसंतपुर पहुंचे हैं, बुंडू से आप अगर बसंतपुर जाना चाहते हैं तो कहाँ कहाँ आपको पार करना पड़ेगा। तो बुंडू में आपको गाड़ी चापना पड़ेगा, गाड़ी से फिर राहे डोमंडी डुंगरीडी पार कोर के बुरुडीह नाम आम बागान उतरे होइला। तो याद रखेंगे बुंडू से आप बस पकड़ेंगे, उसके बाद कहाँ पर करना होगा, राहे पार करना होगा, डोमंडी पार करना होगा, डुंगरीडी पार करना होगा, उसके बाद बुरुडी के आम बागान में आपको उतरना होगा। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि बुंडू से बसंतपुर जाने में कौन कौन सा आपको यहाँ पे गांव मिलेगा या फिर कौन कौन सा क्षेत्र मिलने वाला है। तो आपका चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, उसमें से एक ऑप्शन अलग दे दिया जाएगा। तो याद रखेंगे राहे, डोमंडी, डुंगरीडी और बुरुडी, इन सभी चीज़ों को आपको पार करना होगा तभी बसंतपुर आप पहुंच सकते हैं। डोहर धारे लेंगा बाटे एकटा छोटे मोटे खापरा घर आहे जेटा हुआ के एकटा फाइव स्टार होटल है के। वहीं पे देखिए डोहर धारे अर्थात कि वहीं पे सड़क के किनारे लेंगा बाटे अर्थात लेफ्ट साइड, लेंगा साइड में लेंगा बाटे अर्थात कि लेफ्ट साइड में एक छोटे मोटे खपरा घर आहे जेटा हुआ के एकटा फाइव स्टार होटल है के। वहाँ पे एक छोटा मोटा खपरा का घर है, लेकिन वो वहाँ का फाइव स्टार होटल से कम नहीं है। अवया जवाया हैं चाय पानी का इंतजाम रहेला, वहाँ पे जितने भी आने जाने वाले लोग हैं उनके लिए चाय पानी का इंतजाम उस होटल में हमेशा रहता है। दुई चार कोस ले गाड़ी धरते हैं चोइल के अवैया गिलाक उठा एकटा बहुत बड़े आशा के ठाए के। दो चार कोस दूर से बहुत सारे गांव के लोग वहाँ पे गाड़ी पकड़ने के लिए आते हैं और वो होटल उनके लिए एक बहुत ही बड़ा आश्रय होता है। ठाई एक मतलब वहाँ पे रुकने का जगह है, वहाँ पे चाय पकौड़ी सभी कोई थोड़ा सा नाश्ता वास्ता करते हैं और फिर वहाँ से गाड़ी पकड़ के चलते हैं। भले ही बुंडू तरफ से कोई जाए या फिर बसंतपुर तरफ से कोई भी आए, उस होटल में ज़रूर से रुका करते हैं। तो याद रखेंगे होटल कहाँ पे स्थित है, बुरुडीह आम बागान के सामने वहाँ पे एक होटल है। होटल किस प्रकार का है, खपरा घर का होटल है। इन सब छोटे छोटे पॉइंट को लिखा कीजिए, आपको कभी भी परीक्षा में दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है। वैसे तो मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा दूंगा, इसीलिए इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से देखते हुए चलिए। बाबाजी के होटल कोनो तो कम से कम एक गिलास पानी तो पावे को करेला। बाबाजी का होटल में कुछ नहीं मिलेगा तो कम से कम एक गिलास पानी तो आपको अवश्य ही मिलेगा। और याद रखेंगे बाबाजी का जो होटल है, बाबाजी कौन है, उस होटल के मालिक है और जो ब्राह्मण है, इसे आप याद रखेंगे। अवैया जवैया लोग गिला पानी पी के चाहे चा पकौड़ी खाए के ठाई गिला के जुठाई नाई राखेन देनला, बल्कि पानी माई के नीचे ही खांगराई देनला और बाबाजी के सम्मान के बचाए रखेनला। तो बाबा जी चूंकि ब्राह्मण है, इसीलिए वहाँ से जो भी आते जाते हैं, जो भी कुछ खाते हैं, चाहे वो पानी पीते हैं या फिर पकौड़ी चाय जो भी खाते हैं, वे जो भी ठाई गिला के अर्थात कि वहाँ जो भी बर्तन उपयोग करते हैं उनको जूठा नहीं रखते हैं, अपितु उनको थोड़ा सा पानी से खंगाल देते हैं, क्योंकि बाबा जी यहाँ पे ब्राह्मण है और उनका सम्मान किया जाता है।
डी देहात महन एखनो बाभन गोसाई सब के इज्जत देवे करेनला। डी देहात है चूँकि इसीलिए अभी भी उनको बाभन जो भी बाभन गोसाई या फिर जो भी वैष्णव होते हैं उनको क्या करते हैं, थोड़ा सा इज्जत दिया जाता है। वह ते बाबा जी के संगे होटल एक मालिक और गहकी के संबंध नाय देखे पवाइला, वहाँ एक घरेलू कथा बातरा देखाइला। इसीलिए वहाँ पे दुकानदार या फिर खरीदार के जैसा वहाँ पे माहौल नहीं दिखता है, बल्कि वहाँ पे एक घरेलू कथा बतरा जैसा माहौल दिखाई देता है। गोड़ लागो बाबूजी, आज तो भिनसारे दुकान के खोल दे आही, चा तो बनाए आही नौका। इसी प्रकार एक जन पूछता है कि गोड़ लागो बाबूजी, पैर छूता हूँ बाबूजी, आज सुबह ही दुकान खोल दिए। इस प्रकार से वो कहता है चा तो बनाए आही नौका, चाता बना है या फिर नहीं बना है। इस प्रकार वो दुकानदार और साथ ही ठाकुर जी से या फिर बाबूजी से पूछते हैं, ठीक है। हो हो जानबे करला हिंदी तो बिहाने बिहाने गाड़ी गिला पार होइला, तेकर बादे से माछी धोखा कोई के बाबूजी हंसे लागेनला। तो उन्होंने भी जब हंस के जवाब दिया कि हाँ सुबह सुबह ही दुकान खोल लिया, क्योंकि गाड़ी सब सुबह ही पार होता है, उसके बाद तो मुझे माथी माछी धुकना पड़ता है, अर्थात कि उसके बाद कोई भीड़ भाड़ नहीं रहता है, क्योंकि वहाँ पे आने जाने वाले लोग ही ठहरते हैं ज़्यादातर। इसीलिए जो भी बुंडू तरफ से उधर बसंतपुर जाते हैं या फिर बसंतपुर से कोई आते हैं तो उनके होटल में चाय पानी का नाश्ता करके निकलते हैं। और उनका कहना था कि सुबह सुबह ही सारे गाड़ी पार हो जाते हैं, उसके बाद तो मुझे बैठ के बस पानी, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे माछी धुकना पड़ता है, ठीक है। बाबा जी के हासिक सोबे अवैया टाव मुसोई उठेला। गांव देहाते बाबाजी तबे एमने औसन ऐसन औसन बाबाजी ना लगे, एक नंबर के रसिक बाबाजी। तो ये जो बाबाजी हैं ऐसे वैसे बाबाजी नहीं है, एक नंबर का रसिक बाबाजी हैं। अब किस चीज़ का रसिक बाबाजी है वो दिया गया है। आर कोनो टाके रसिक सुन ले आकचकाई जाबा। क्या चीज़ का रसिक अगर आप सुनेंगे तो आकचकाई जाएगा, आश्चर्यचकित हो जाएंगे, ठीक है। उमन क्रिकेट के रसिक है, कोई वे क्रिकेट के रसिक हैं। सारा कौन उमने के रेडियो महन खरखरात खरखरात के क्रिकेट कमेंटेटरी सुने के पवाइला। डोहर चलैया उनके पूछते रहेला कहाँ बाबा जी भारत कोतिक रन बनाए। तो यहाँ पे वे किसका रसिक है, वे क्रिकेट का बहुत बड़े रसिक है और वो रेडियो पर हमेशा खरखरात खरखरात क्रिकेट के कमेंटेटरी सुनते रहते हैं और उसके डोहर में, उस डोहर में जो भी आते जाते रहते हैं उनको कमेंटेटरी अर्थात की रन पूछते रहते हैं। तो वे जवाब केर आशाएं ना रोही के पूछोया गिला साइकिले गुड़ोक चाइनला, लेकिन जवाब का कोई इंतजार नहीं करते हैं, साइकिल से वे आगे बढ़ जाते हैं। और बाबाजी गोंदराल कथा वातावरणे महकेत रहेला, जे जाने ई एबार भारत जीती नोनाय जीती सबे बेटेर गिला तो लाड़ीर होए जानला। लेकिन यहाँ पे बाबा जी को बोलने से पहले ही जो भी पूछते हैं वो निकल जाते हैं और बाबा जी का जो कथा बतरा है वो हवा में ही यहाँ पे देखिए कथा बता रहा है महकत रहेला, हवा में ही महकते रहता है। सोचिए यहाँ पे लेखनी को आप थोड़ा सा देखिए, इनके लेखनी को, वे बात का भी यहाँ पे सोचिए कितना अच्छी तरीके से डिस्क्राइब किए हैं कि वहाँ से जो जाते हैं वो पार हो जाते हैं, लेकिन बाबा जी का बात वहाँ पे हवा में महकत रह जाता है। अर्थात कि जो पार होते हैं वो, वो सुनते नहीं है, केवल पूछने का पूछ देते हैं। अलबैत बाबाजी क्रिकेट के पीरित प्यार ठीक है कहेला बापे के नाम साग पात बेटा के नाम मिठाई दास। ये एक आप फ्रेज कह सकते हैं, ठीक है, लोकोक्ति है, बापे के नाम सागपात बेटा के नाम मिठाई दास, ठीक है। बाबाजी होटल लेक बसतपुर एक डोहर बेजाय उबड़ खाबड़ गाढ़ा टिकड़ा एकदम उत्तर पश्चिम चल के जाय होला। तो यहाँ पे देखिए बाबाजी के होटल से बसतपुर का जो रास्ता है बहुत ही उबड़ खाबड़ है, बहुत ही ख़राब है, गाढ़ा टिकड़ा है, एकदम उत्तर पश्चिम चल के जायला, उत्तर पश्चिम चल के जाना पड़ता है और इसीलिए वहीं तक गाड़ी जाता है, उसके आगे नहीं जाता है, वहाँ पे चल के जाना पड़ता है, चल के जाए के होला, ठीक है। वहाँ पे वहाँ से बाबाजी के होटल से आगे चल के जाना पड़ता है। बाबाजी के होटल पिछुआर बाटे पुरना आम के बागान आहे, जहाँ आम के बड़े बड़े और पुरना पुरना गाछ है। रोद मासे यात्री सब संधायक ते हैं किछु डाँड़ेक हुआ बसाइला किंबा गामछा बिछाई के सुइत अड़ाइला अड़गाइला। तो यहाँ पे देखिए बाबा जी के जो होटल है वहीं के सामने एक आम का बागान है जिसमें बड़े बड़े आम और पुराना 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 आम का वृक्ष है और दूर जाने वाले या फिर जैसे कि कोई बस लेट से रहता है तो सुबह ही कोई कोई आ जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पे थोड़ा सा गर्मी का दिन में आराम कर लेते हैं। से आम बागान टाके पार करके गाढ़ा डिपा चले होला, उस आम बागान को पढ़ करके गाढ़ा डिपा में चल करके बसंतपुर जाना पड़ता है। ढेर हेटे जाए बादे हुआ स्वागत करते हैं। राड़ू नदी एकदम मध्यम चाइले बस बहुत बहुत सौ पार होएला के गाड़ी माफ कीजिएगा गोड़ धोए के सामान करेला। उसके बाद थोड़ा सा दूर जाने के बाद, ठीक है, ढेर दूर जाने के बाद वहाँ पे राड़ू नदी मिलता है। याद रखेंगे कौन सा नदी मिलता है, राड़ू नदी मिलता है, जो कि आने वाले जितने भी यात्री होते हैं उनका स्वागत करता है। कैसे स्वागत करता है, उनका गोड़ को धो करके, ठीक है, अर्थात कि राड़ू नदी को भी ऐसे ही चल के पार करना पड़ता है। और यहाँ पे देखिए गोड़ को धो के, अर्थात कि उसमें ज़्यादा पानी नहीं रहता है, आप ऐसे भी पार कर सकते हैं। तो याद रखेंगे यहाँ इंपॉर्टेंट है, कौन सा नदी मिलता है, राड़ू नदी मिलता है, इसे आप याद रखेंगे। कलकलात छलकलात जेसन कहेला जे सिली परगनाए राउर सबके स्वागत है। उसका जल कैसा है, कलकलात छलकलात जल रहता है और ऐसा लगता है जैसे सिली परगना में आपका तहे दिल से स्वागत कर रहा है। इठिन कालेक दुईटा डहर चिंगेला लेंगा बाटे बसतपुर और सोज बाटे उत्तर पूर्वे पगड़ा और रांगामाटी जायनला, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे दो तरह से गांव का डिवाइड डिवाइडेशन हो रहा है। बसतपुर जहाँ पे एक तरफ लेंगा बाटे अर्थात लेफ्ट साइड बसंतपुर और दूसरा तरफ हमारे गांव अर्थात कि पोगड़ा और रांगामाटी तरफ ये रास्ता जाता है, ठीक है। नदी पार करल बादे उसने आइड़े गोड़े गाढ़ा डिपा के पार करके बसतपुर के सीमाना पवाइला और इस प्रकार गाढ़ा डिपा आइड़े गोड़े पार करके बसतपुर का सीमाना आपको देखने को मिलता है। दूर ले बड़े बड़े बिल्डिंग पक्का घर और छोटे बड़े और छोटे छोटे झोपड़ी घर देखाय शुरू होएला। और फिर दूर से ही बड़ा बड़ा बिल्डिंग पक्का घर और छोटे छोटे झोपड़ी भी देखना शुरू हो जाता है। गांव मुड़ा पहुँचले स्कूल कर घर स्वागत करेला और एक बड़े पीपर के गाछ हिल दे के अपन खुशी जनाइला। और ये पीपल गाछ आप भी मौजूद है। देखिए दोस्तों यहाँ पे गांव मुड़ा पहुँच के, जैसे ही गांव मुड़ा पहुँचते हैं वहाँ पे स्कूल स्वागत करता है। ये एक इंपॉर्टेंट लिख करके रखिएगा कि बसंतपुर जैसे ही आप पहुँचते हैं सबसे पहले तो राढ़ू नदी में आपको पैर धोया जाता है। राढ़ू नदी पार करेंगे और भी गढ़ा डिपा ये सब मिलता है। वहाँ पे दो रास्ता मिलता है, लेंगा बाटे आपको बसंतपुर ले जाएगा और उत्तर पश्चिम बाटे अर्थात कि सोजो बाटे कहाँ जाएगा, पोगड़ा जाएगा, ठीक है, पोगड़ा और रांगामाटी जाएगा। तो आप इसे याद रखेंगे, ठीक है। और जैसे ही आप बसंतपुर गाँव घुसते हैं वहाँ पे सबसे पहले आपको एक स्कूल स्वागत करेगा, तो इसका आप याद रखेंगे। सबसे पहले क्या आपको मिलता है, स्कूल आपको मिलता है। एकटा बड़े पीपल के गाछ हिल दे के अपन खुशी जाहिर करेला। तो देखिए उसके बाद एक बड़ा पीपल का गाछ आपको मिलेगा, तो वहाँ पे क्या मिलेगा, एक स्कूल मिलेगा, एक पीपल का वृक्ष मिलेगा, इसे आप याद रखेंगे। दुई एकटा घर पार करले सब ले पहिल जुठन साव केर घर पवाइला। और वहीं पे दो एक घर पार करने के बाद ही एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर यहाँ पे आ जाते हैं, जुठन साव का घर आपको मिलेगा। किनका घर मिलेगा, जुठन साव। ये भी एक रसिक आदमी है और ये भी एक प्रकार से रामायण के ज्ञाता हैं। आसपास के जितने गांव हैं वहाँ से बुलावा आता है रामायण पाठ के लिए, ये रामायण पाठ के लिए जाते हैं, ठीक है। और जुठन साव ऐसे आदमी है, उनसे कोई भी बच के वहाँ से नहीं जाना सकता है। जो भी बसंतपुर जाते हैं उन, उनका नज़र उस पर रहता है, उनका जिक्र भी मिलेगा। सबसे पहले आप याद रखेंगे जैसे ही गांव घुसता है दो चार घर पर करने के बाद किनका घर मिलता है, जुठोन साव। इनका नाम याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। उमन के डेग के पार पाना मुश्किल है के उनको डेग करके पार पाना मुश्किल है, अर्थात कि उनको वहाँ से जो भी जाता है नज़र आ जाता है। दुकान दुराय बोइस के चाहे ठाड़ होए के गिद्ध नजरे डोहर बटेक एक टुकु पार होयाक ऊपरे नजर रहेला। जो भी वहाँ से जाते हैं गिद्ध की नज़र जैसा उनका नज़र हुआ आता है। का मजाल जे उनके धोखा दे के केर पार हो जाए, क्या मजाल कोई उनको धोखा दे करके वहाँ से पार हो सकता है। द्वार आगनाय महावीर हनु केर स्थापना करल बेदी आहे, जहाँ समय समय रामायण केर पाठ होते रहेला। द्वार के सामने हनुमान मंदिर का देखिए हनुमान का यहाँ पे स्थापना किया हुआ है, भगवान महावीर हनु का यहाँ पे स्थापना किया हुआ है, जहाँ पे समय समय पर रामायण का पाठ होते रहता है। आसोले उमने देखिए यहाँ पे अभी कैरेक्टर का वर्णन हो रहा है, किनका, जुठन साव का वर्णन यहाँ पे हो रहा है। तो राजकिशोर सिंह जी का ये बहुत अच्छा क्वालिटी है कि हर एक कैरेक्टर का वे वर्णन करते हुए चलते हैं, हर एक क्षेत्र का वर्णन करते हुए चलते हैं और ऊपर से उनका पास्ट भी बताते हुए चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आसोले उमने दोस्तोल जिला सुरे झूमर गीत का या उस्ताद है के। तो यहाँ पे देखिए उनका जो सुर झूमर गीतकाल का उस्ताद हैं, कौन उस्ताद हैं, जुठन साव, याद रखेंगे।
बड़ा चटक सरू सुनते सुनते रहेला मन करेला संगे संगे उमन एक नंबर के रामायण पढ़ैया हेगेन। तो वो एक नंबर का रामायण पढ़ने वाले रामायण के ज्ञाता है। हिंदे उन्दे डाक हाँक होते रहेला उठिन अपन चिन्हाप बा हाजिर ना देख अगुआर अगुवाई जानला। तो यहाँ वहाँ से डाक उनको मिलते रहता है रामायण पढ़ने के लिए, तो वहाँ पे जरूर ही वे हाजिर होते हैं, ठीक है। आज उसने हो रहे शैलेश चुपे चुपे पार होए फेराए रहे मिंतुक सावजी के नजर बाँचना सहज कथा ना लगे। आज भी वैसा ही हुआ था, शैलेश वहाँ से छिप छिप के पार होना चाह रहा था, लेकिन साहु जी का नज़र से बचना इतना आसान नहीं है, ठीक है। वहाँ से जो भी पार होता है साहु जी का नज़र रहता है। याद रखेंगे साहु जी का क्या नाम है, जुठन साहु। जुठन साहु कौन रहते हैं, ये एक नंबर का ज्ञाता रहता है रामायण के और आसपास के गांव में रामायण पढ़ने के लिए जाया करते हैं, ठीक है। देखते के कहाँ कहाँ शैलेश बाबू जय सियाराम जय सियाराम एकदमे धारे धारे ही पार हो जाए लाइक I तोहरे काकी तोहरे के जो होते हैं। तो यहाँ पे देखिए वो कटाक्ष करते हैं, कहाँ कहाँ शैलेश बाबू, शैलेश बाबू यहाँ पे छिप छिप के जा रहे हैं। शैलेश कौन है, हमारा इस कहानी का मेन कैरेक्टर है। और शैलेश कहाँ जा रहा है, बसंतपुर जा रहा है। बसंतपुर जाने के दौरान उनको कौन मिलते हैं, ये जुठन साहु मिलते हैं। और ये छिप छिप के जाने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन देखिए यहाँ पे उसको पकड़ लेता है और कहता है कि कहाँ कहाँ शैलेश बाबू छिप छिप के कहाँ जा रहे हो, जय सिया राम जय सिया राम, इस सब टाइप से वो कहते हैं, ठीक है। एक दो शैलेश के चोरी धराई जाए रहे, एक एकदम वहाँ से पे शैलेश का जो चोरी है धरा जाता है। लाजे स्वरों में कोई रहे जय सिया राम जय सिया राम साहू जी पराई के कहाँ जामू असोले आगू बेटे भूतवा आत रहे तो एकाई देखते देखते देखो देखो के पार होई अड़गालो साफ झूठ कथा कोई के फेंक रहे शैलेश। तो चूंकि शैलेश यहाँ पे छिप छिप के जाना चाह रहा था, लेकिन साहु जी उनको पकड़ लेते हैं, तो यहाँ पे वो एक प्रकार से उनका चोरी धरा जाता है। तो लाजेश्वरों में वो फिर उसका उत्तर देता है साहु जी का, जय सिया राम जय सिया राम, और वो कह रहा है कि पराई के कहाँ जाएंगे, यहाँ पे आगे बढ़े भूत भूतवा आत रहे, भूतवा भी यहाँ पे देखिए उनका जिक्र मिलता है, एक उनका दोस्त होंगे, तो उनको भूतवा आत रहे, भूतवा आ रहा था, इसीलिए देख देख के मैं पार हो रहा था। आओ आओ तो नहीं जिरा लो। फिर वो साहु जी कहते हैं आओ आओ थोड़ा सा जीरा लो, पानी तानी पी ले, पानी थोड़ा सा पी लो, यही सुनिसला नो। देख मुंडुल एक शैलेश बाबू आया होय, साहु जी अपन घरैया के डाई को होय। साहु जी अपने पत्नी को बुलाते हैं और कहते हैं देखो बुंडू से शैलेश बाबू आए हुए हैं, तो वे आज तो सा तबे आज तो सांझे बैठकी होबे करी न, साहु जी पूछ रहे हैं। तब वो कहता है कि तब अब साथ शाम में बैठकी होगा ना, अर्थात कि जैसे कि सबको मिलते हैं उसी प्रकार से पांच जन का बैठकी, पाँच छः जन जितने जन होते हैं आसपास के बैठकी करते हैं, तमाम विषयों पर चर्चाएं होती है। तो वहीं पे साहु जी कहते हैं शैलेश बाबू को कि आज बैठकी होगा ना, देख जा देखा जाए, ऐसे तो मैं एकटा दोसर कामे आया हूँ, तबे काम यदि चाहे चुड़ई हो जाए होले बैसल जाए। तो शैलेश कहता है वैसे तो मैं एक काम से आया हूँ, लेकिन अगर काम जल्दी हो जाता है तो ज़रूर से बस बैठा जाएगा।
ठीक आहे, आरो केसन केसन घर परिवार सब गिला ठीके ठाक आहोय न, साहू जी पूछ रहे हैं। तो साहू जी सभी प्रकार से देखिए पूछता है, अच्छा ठीक है, और ये बताओ घर में सब कोई कैसे हैं, सब कोई ठीक है ना, इस प्रकार से साहू जी शैलेश से पूछते हैं। हाँ हाँ राउर के आशीर्वादे सब ठीक ठाक आहोय, शैलेश उत्तर दे रहे। तो यहाँ पे शैलेश जी भी कहते हैं कि आपके आशीर्वाद से सभी कोई ठीक है घर में। मैं तो आज दुई दिन गाय रामायण कोर के घूर आओ, कहाँ जाए रही, शैलेश पूछ रहे। तो देखिए वो कहता है कि मैं तो दो दिन से यहाँ पे कहीं पे रामायण करके आया हूँ। फिर शैलेश वहाँ पूछता है कि कहाँ जाए रही, कहाँ गए थे रामायण करने के लिए, ये साहू जी को पूछता है। इठिन बुंडियार गाँव है, वो पे कहते हैं यहीं पे सामने बुंडियार में परायण रहे, वहाँ पे रामायण का परायण रहा था, कथा काटे ना पार के जाए हो लोग, तो मैं कथा नहीं काटने सका और मुझे जाना पड़ा। वास्तव में जुटन साव एक नंबर के रामायण पढ़ेला। वास्तव में जुटन साव जो है एक नंबर का रामायण पढ़ते हैं। बसतपुर एक तमाल तोरेक दुर्गा मंदिर जखन जखन तखन रामायण पढ़ा होबे करेला। तो वहाँ पे देखिए तमाल तोरेक तामल तोरेक वहाँ पे दुर्गा मंदिर है और वहाँ पे जब भी तभी रामायण पढ़ा होता है और वहाँ पे जुटन साव को बुलाया जाता है। उनको और सुरे एक रकम कर जादू है कि उनका सुर में एक प्रकार का जादू है। ऐसे एखनो देहाते गांव घर गिलाई रामायण महाभारत सारावली भागवत एमान गिलाक चर्चा होबे करेला। अभी भी गांव में ये सब का चर्चा होता है और उनमें जुटन साव को बुलाया जाता है। तो इनका कैरेक्टर बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। जुटन साव का नाम कौन है, रामायण पढ़ने वाले हैं और कहाँ पे रहने वाले हैं, बसंतपुर के जैसे ही एक दो गांव एक दो घर पार करेंगे उनका घर मिलता है। आय होइला नो होइला एकदम सहज सरल भावे कोनो देखावा न करी आंडवार। तो यहाँ पे देखिए उनका किसी भी प्रकार का कोई दिखावा नहीं करते हैं। ब्याह गीत एक सुर चलते रहे, ब्याह गीत का सुर यहाँ पे चल रहा है। देखिए चारों कोनाय पोखरे माँ फूटे सालुक फूल, कोनो फूले लगन धराय कोनो फूले बिहा माँ, इस प्रकार का जो गीत हम लोगों ने पहले देखा वही गीत यहाँ पे चल रहा है। दयाल बाबू ई बिहा गीत एक तांच टाके जोतनाटा बेटी छुआ सब करे पारेनला ओतिकटा बेटा छुआ लबजे मुश्किल आहे, एतिक स्वाद पवाबे नाई करी शैलेश कोई रहे। तो यहाँ पे देखिए जो दृश्य है वो शिफ्ट होता है और यहाँ पे दयाल बाबू जो कि उनका मित्र है और यहाँ पे जो बिहार गीत हम लोगों ने शुरू पढ़ा था वहाँ पे देखिए कहानी फिर से रिटर्न चला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे किस प्रकार का यहाँ पे लेखनी का प्रयोग किया गया है। जो शुरू में हम लोग बिहार गीत सुन रहे थे वही बिहार गीत में हम लोग रिटर्न आ जाते हैं, अर्थात कि शुरू के कहानी में हम लोग अभी रिटर्न कर रहे हैं। तो ये दयाल बाबू को वो पूछते हैं कि इस प्रकार का जो गीत है जो कि बेटी छुआ के द्वारा गाया जाता है वो हमारे लड़कों अर्थात कि बेटा छुआ के द्वारा गाना मुश्किल है। इस प्रकार से शैलेश किनको कहता है, दयाल से कहता है।
सुन के जगत पूछ रहे इटा का कारण है के भला। तो वहाँ पे जगत, देखिए यहाँ पे और एक कैरेक्टर का नाम आता है, एक तो दयाल जो कि इनका दोस्त है शैलेश का, वहीं पे और एक कैरेक्टर का नाम आता है जगत। इसको सुन करके जगत का भी यहाँ पे आता है कि इसका क्या कारण हो सकता है। ठीक है, कारण एकदमे सोच आहे बेटी छुआ सब केर मुँह लेक बाराल कथा आर सुर गिला भेजाल नाय रहेला, एकदम अपन असल सुइत भावे रहेला। मन केर वेदना और दर्द गिला अपन असल रूपे बहराइला दयाल कोई रहे। तो यहाँ पे दयाल एक्सप्लेन करता है कि जो बेटी छुआ सब होते हैं उनके मुंह से निकला हुआ सुर हमें इतना अच्छा क्यों रहता है। तो वे कहते हैं कि उसमें किसी भी प्रकार का भेजाल नहीं होता है, उसमें जो सुर निकलता है वो अपना असल रूप में भी रहता है, साथ में मन की जो वेदना रहता है या फिर जो दर्द रहता है वो असल रूप में ही गीत के रूप में निकलता है, इसीलिए हमें इतना सुंदर सुनाई देता है। और ये सब कौन कह रहे हैं? दयाल कह रहे हैं। ठीक है, दयाल के जवाब सुन के शैलेश कोई रहे मिंतुक मोय आरो आर जगाय सुन आहो बेटी छुआक मुहे गीत तबे बसतपुरे कथा भिनवाय आहे, इटा माटी केर गुण हेके के जान कोई के शैलेश हांस दे रहे, संगे संगे सबे गिला हांस लाइक रहे। ठीक है, तो इस प्रकार सुन करके शैलेश कहता है मैं दूसरे जगह में भी बेटी छुआ के गीतों को सुना हूँ, लेकिन बसंतपुर का जो यहाँ पे बेटी छुआ का गीत है उनके द्वारा जो मुंह से गीत निकलता है वो और कहीं से भी सुनने को नहीं मिलता है। शायद बसंतपुर के गांव का ही ये माटी का ही गुण है। ऐसा कर करके शैलेश हंस देता है और साथ साथ में सभी कोई हंसने लग जाते हैं। मिंतु की इत गी गोविंद मामलाय तो तोहरे बेसी जानबा दयाल कोई के शैलेश के बेटे देख के। तो यहाँ पे वो दयाल कहता है कि ये गीत गोविंद के बारे में तुम तो ज़्यादा जानोगे मेरे से। ठीक है, बेसी आर का जानमू तबे राग रागिनी के थोड़ बहुत जानकारी आहे तेहें रोचिक बेस भावे परिचय करला शैलेश कोई फेंक रहे। तो यहाँ पे शैलेश कहता है कि और कितना ज़्यादा जानूंगा, हाँ थोड़ा बहुत यहाँ पे सुर लहरी का थोड़ा बहुत जानकारी है, उसमें थोड़ा बहुत मैं बेस भावे गा लेता हूँ। ठीक है, इस प्रकार से शैलेश कहता है। तो रोचिक आदेक हमरे के सिखाबा तबे न हमरो को पचनाय परबा गोपाल कोई उठ रहा है। यहाँ पे देखिए और एक यहाँ पे कैरेक्टर आता है गोपाल। ठीक है, तो जितने भी कैरेक्टर आ रहे हैं उनका नाम थोड़ा सा कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा ताकि बाद में आपको दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे गोपाल क्या कहता है, रोचिक आधेक कुछ कुछ हमें भी सिखा दो तब ना हम कुछ समझ पाएंगे। असले गोपाल और दयाल दियो गेत बजनाक बड़े भक्त हैं कोई तबे न जाना के नाती। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गोपाल और दयाल ये गीत बजना का बहुत ही अधिक भक्त है, इसीलिए वे इन सारी चीज़ों के बारे में शैलेश से पूछ रहे हैं। ठीक है, मिन्तुक शैलेश बाबू आज जखन ई कथाटा उचराबे करला खने मने बेजाय जाने खींचा जाइक उठलक जे हमरे पंचपरगना गीत बजना के कोन कोनो साकिस मकान आहे नाइखे, गोपाल पूछ रहे। तो गोपाल कहता है कि जब ये टॉपिक उठा ही तो हमें ये बताइए कि हमारा जो गीत बजना है तो इसका कुछ मुकाम है या फिर नहीं है, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, ऐसा शैलेश से पूछता है। मुसई के शैलेश कोई रहे नीच के उतना कातर आर हेजेड़ करे के दरकार नाइके, कारण हमरे पंचपरगना के कोनो गीत बजना आरो आरो प्रदेश के गीत बजना ले कोनो ठाई काम नाइके, बरंग बेसिक जायगाय बाईस बाईस आहे। तो वो कहता है कि अपने आप को छोटा समझने की आवश्यकता नहीं है। हमारे पंचपरगना के जो गीत बजना है वो किसी अन्य प्रदेश के गीत बजना से किसी भी हाल में कम नहीं है, किसी भी लेवल में कम नहीं है, कहीं कहीं तो उनसे ज़्यादा रिच है। ठीक है, ये बताता है। कारकम कारकम रोचिंग हमरे को बुझावा। तो वह कहता है कि कैसे कैसे ज़्यादा जरा हमें भी समझाइए। दयाल आचकाय के पूछ पूछ उठ रहे। तो दयाल फिर शैलेश से कहता है, ठीक है। देखा जैसन कि भारत के शास्त्रीय गीत गिला के रचना केर पेछुए गावया गीत गिला केर तो हाथ रहे। पहले लोकगीत न बन होय, ताकर बादे ओके संगीत व्याकरण के नियमे बांधाल गेलोक, शैलेश कहे लाइक रहे। यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा बहुत व्याकरण भी समझ में आएगा, शास्त्रीय संगीत और संगीत के बारे में भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलेगा। इस कन्वर्सेशन के दौरान आपको व्याकरण के बारे में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मालूम पड़ेगा, खास करके संगीत से रिलेटेड सभी चीज़ों को आप यहाँ पे समझ पाएंगे। इसलिए इन पंक्तियों को थोड़ा सा अच्छी तरीके से देखने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पे वो समझाता है जिस प्रकार भारत का शास्त्रीय संगीत है सबसे पहले वो लोकगीत से ही उत्पन्न हुआ है। ठीक है, लोकगीत पहले बना था, उसके बाद उसको व्याकरण में गढ़ा गया है। ठीक है, अच्छा ये बात बताओ, भाषा पहिल बनी नो व्याकरण। तो फिर से यहाँ पे गोपाल पूछता है कि अच्छा हमें तो ये बताओ पहले कि पहले भाषा बना है या फिर व्याकरण बना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको भी जवाब मिलने वाला है। इटाक जवाब एकदमे सोजे आहे, निश्चित भावे पहिल भाषाटाई बइन आहे, कालांतरे इके मान्यता रूप देल गेलोक। उसके बाद देखिए यहाँ पे व्याकरण के नियमे बांधाल गेलोक, जेकर कारणे आज हमरे बेस भावे जे कोनो भाषा गिला के व्याकरण के नियमे कहेक चेष्टा करिला। सबे भाषाक अपन अपन व्याकरण आहे, अपने गाँवे गाँवे रचल फैलल पसरल लोकगीत गिला आगुए चल के शास्त्रीय रूपे परिमार्जित होलक और राग रागिनी के चलन बढ़लोक। तो यहाँ पे बहुत ही अधिक स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि देखिए सबसे पहले पूछा गया कि भाषा पहले आया या फिर व्याकरण आया। तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर से शैलेश के द्वारा जवाब दिया गया, निश्चित तौर पर पहले भाषा ही आया होगा, उसके बाद व्याकरण आया है, क्योंकि भाषा आया उसके बाद उस भाषा को व्याकरण के नियम के अनुसार अच्छी तरीके से बांधा गया, जेकर कारण आज हमरे बेस भावे जे कोनो भाषा गिला के व्याकरण के नियम कहेक चेष्टा करिला। जो भी भाषा है उसको व्याकरण के नियम के अनुसार हम लोग कहने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए सभी भाषा का अपन अपन व्याकरण है, सभी भाषा का अपना अपना व्याकरण है। जैसे कि हमारे पंचपरगनिया भाषा का भी एक सुंदर व्याकरण है।
उसने गाँव गाँवे रचल फैलल पसरल लोकगीत गिला आगुए चल के शास्त्रीय रूपे परिमार्जित होलक। इसी प्रकार जितने भी लोकगीत है वे आगे चल करके शास्त्रीय गीत के रूप में परिमार्जित हुए, अर्थात कि शास्त्रीय रूप के रूप में उसे हमें देखने को मिलता है। ढीपा होलोक का हाड़ होलोक मोर कोनो बेटे नाय समालोक ई कोई के गोपाल थेचकाय के बोइस बोइस ताप होलोक। तो वो कुछ समझ में ही नहीं आया गोपाल को, ठीक है। वो बोला ढीपा होलोक, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आया, ठीक है। इस प्रकार से वो कटाक्ष करता है। कौन? गोपाल। मिंतुक दयाल टकटकाय के शैलेश के मुंह बाटे देख राइक रहे, लेकिन दयाल यहाँ पे देखिए टकटका के शैलेश का मुंह की तरफ देख रहा था। शैलेश के मुंह लेक बहराया एक टुकु शब्द के अपन हिते पराते ढुकाई जात रहे। वो शैलेश के मुंह से जितने भी चीज़ें निकल रहे थे वो अपने अंदर घुसाते हुए जा रहा था। कौन? दयाल। जबकि किसको समझ में नहीं आ रहा था? गोपाल को कोई भी समझ में नहीं आ रहा था। शैलेश बाबू सोब ले पहिल तो ईटा मुझे बुझावा जे ई लोकगीत और शास्त्रीय गीत में है का फर्क है, पूछ रहे दयाल। फिर वो दयाल पूछता है कि शैलेश बाबू सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि शास्त्रीय गीत और लोकगीत में क्या अंतर होता है, मुझे तो पहले सबसे पहले इसे ही समझा दीजिए। इस प्रकार से वो पूछता है। देखा फिर वो शैलेश समझाता है, देखो गीत मानुष केर एसन अव्यवस्था बहराल गीत है के जेटा कोनो नियम कानूने बांधाल नाइखे। मने साँच जागलोक अंतरे शब्द फूटे लागलोक आर जा मने आहे मोहेक द्वाराय कलकलाते बहराएक तेहें इटा लोकगीत कहेला। तो लोकगीत क्या है, उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी लोग व्याकरण समझ करके या फिर कोई भी चीज़ समझ करके नहीं बोला जाता है। अंतर्मन में जो भी उत्पन्न होता है वो शब्द रूप में मुंह से निकलता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, लोकगीत कहते हैं। तो यहाँ पे लोकगीत का भी आपको डेफिनेशन मिल गया। सोचिए यहाँ पे उपन्यास पढ़ रहे हैं लेकिन आपको व्याकरण का भी जानकारी मिल रहा है। लोकगीत केर नुमुद चंचल नदी केर संगे करल जाय प्राय। लोकगीत का यहाँ पे वर्णन देखिए चंचल नदी के जैसा हम लोग कर सकते हैं, जैसे नदी सीमानाक बांधाए नाय मानेला उसने लोकगीत गिलाव कोनो सीमा अधीन नाय रहेला। तो यहाँ पे देखिए जिस प्रकार नदी को किसी सीमा में नहीं बांध कर सक बांध रख सकते हैं, उसी प्रकार जो लोकगीत है वो भी किसी सीमा के नहीं बांधा जा सकता, वो सारे सीमाओं से परे हैं। अर्थात कि आपके मन में आपके जो भी दर्द हैं, जो भी दुख है या फिर जो भी खुशी है, वो शब्द रूप में जो मुंह से निकलते हैं उसी को हम लोग यहाँ पे लोकगीत कहते हैं। उसको किसी भी सीमा में बांध के नहीं रखा जा सकता है। मुँह लेक जेटा बहराएक उटाई गीत एकटा निमुद देखा। तो यहाँ पे कुछ उदाहरण देते हैं। नींद टूटल आँखी गौर भेला सुइनो कर, हमें आली ध्वनि सुन के बाजो नवा। ठीक है, तो ये एक उदाहरण दिया गया है। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग उपन्यास है, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप इसे अच्छी तरीके से देखते हैं और सुनते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपके परीक्षा में थोड़ा सा भी तकलीफ नहीं होने वाला है। इसको डिटेल में पढ़ने का प्रयास कीजिए। अभी आज, आज के इस क्लास का लगभग लगभग मैक्सिमम पार्ट हम लोगों ने किया है और थोड़ा सा बचा हुआ है, इसीलिए अपना पेशेंस बना करके रखें। और अगर आपने अभी तक हमें सपोर्ट नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ज़रूर से लाइक कर दें। ठीक है, आगे चलते हैं और देखते हैं क्या होता है। देखा ई गेतटाई केवल मने गदगदिटाई आहे, ना कोनो आडंबर ना दिखावा, जा मने जागलो कथा रूपे बारा लोग। वो समझाता है देखो यहाँ पे ये जो एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे किसी भी कोई अलंकार नहीं है, ना तो कोई दिखावा है, ना तो कोई आडंबर है, ये केवल मन का जो गदगदी है वही निकला हुआ है। ठीक है, मिंतुक शास्त्रीय गीत एकदम समुंदर रकम धीर गंभीर काहेनो हुआ ताल मंजरी लय रूपी हिसाब किताबेक गहना मेहन ताके सजाल जाय आहे। लेकिन शास्त्रीय गीत क्या होता है, वहाँ पे समुंदर के जैसे गंभीर होता है, वहाँ ताल मंजरी का यहाँ पे याद रखा जाता है, लोय रूपी हिसाब किताब सभी को हिसाब किताब करके यहाँ पे पूरी तरह सजाया गया हुआ रहता है। एक रोचिक बिनतीरिज होले गीतटाई बोस्टो शैलेश एके निकासे कोई रहे। एक थोड़ा सा इधर उधर होगा तो पूरा गीत ही भ्रष्ट हो जाएगा, अर्थात कि पूरा गीत का कोई भी मीनिंग नहीं निकलेगा, ऐसा शैलेश कहता है। ठीक है, शैलेश बाबू इटा के आर रोचिक परिचावानो दयाल कोई उठ रहे साइत वो बेसिए प्रभावित हो रहे। फिर वो कहता है बस इसको यहीं पे एंड किया जाए, इसको और मत फैलाइए। मिंतुक वो कथाटा कहाँ गेलोक जेटाई पंचपरगना लोकगीत केर साकिम मकाम केर कथा आय रहे, मोय तो ओस्ताद झाड़े लागली गोपाल खेटरा गिया रकम खेकियाय रहे। लेकिन वो कहता है अच्छा हमारा टॉपिक तो अलग था, हमारा वो टॉपिक कहाँ चला गया जिसमें हम लोग साकिम मकाम पंचपरगनिया के बारे में बात कर रहे थे। ओकर खेकियाय सुन के सबे गिला हांस उठ रहे, उसका खेकिया सुन करके सभी कोई हंसने लगे। शैलेश हाइस उठ रहे, देखा हमरे पंचपरगनिया लोक संगीत दोसरो कोनो लोक संगीत ले कम नाइखे, मैं डी दुनिया घूरते आहो आरो आरो जहाँ केर गीत झूमर केर संगीत करलो, मिंतुक आइज मोय छाती ठोई के कहे पारो जे हमरे पंचपरगनिया लोकगीत बेजाय उपरे रहे। वो कहता है कि हमारा जो लोकगीत है पंचपरगनिया का वो किसी भी दूसरे जगह के लोकगीत से कम नहीं है। मैं दुनिया घूमता हूँ और दुनिया में गीत झूमर सभी प्रकार की चीज़ों से अवगत हूँ, लेकिन मैं आपकी अभी छाती ठोक करके कह सकता हूँ कि दूसरे जगह का जो गीत संगीत है उससे हमारे पंचपरगनिया का गीत संगीत बहुत ही अधिक ऊपर है। ऐसा कौन कहता है? हमारा मेन कैरेक्टर शैलेश ऐसा कहता है। कारकम कारकम शैलेश था यहाँ पे पूछते हैं रा, राजा राम पूछ रहे हैं। यहाँ पे राजा राम देखिए और एक तो कैरेक्टर आता है, वो कहता है कारकम कारकम शैलेश दा, किस प्रकार से शैलेश दा काहे नो वो ढेर खोन लेक शैलेश के कथाएं भकवाले रहे, क्योंकि वो, अ, क्या शैलेश शास्त्रीय संगीत लोक संगीत ये सब समझा रहा है, उसका माथा में कुछ घुस नहीं रहा था, इसलिए वो कह रहा था कि किस प्रकार से ये हम सबसे ऊपर है, ये थोड़ा सा जिक्र कीजिए। सबले बड़े बात आहे जे हमरे गीत संगीत गिला ओसन भावे बोइन आहे जहाँ इतना बाँक झाँक लोचक मोचक टान आर हेंद्राय रहे जे गिला के बिना बारोटा सुर देखे असल रूपे आने नाई पारबा। कहेक माने हमरे गीत गिला सुर गिला खरा खोने क्रोमेटिक स्केल मैंने पवाई जाइला, जहाँ प्रत्येक समय बारोटा सुर खेलते रहेला। हेकेनो आकचकाए कथा। वो कहता है कि हमारा जितने भी, अ, पंचपरगनिया के गीत है, झूमर है, वो हमेशा बारह सुर में खेलते रहते हैं, अर्थात कि बिना बारह सुर को जाने हुए ये सब फालतू का नहीं होता है। और जो क्रोमेटिक स्केल होता है उसी के अनुसार हमारा ये सारे गीत होते हैं। कोनो नाय सामालोक शैलेश दा, वो कहता है मेरा भेजा में तो कुछ घुसा नहीं। शैलेश हांस उठ रहे, शैलेश वहाँ पे हंसता है। रोहे दे तो आरो खेपा काका ना कोहिन। वो कहता है रहने दो तुम बस कारण इगलाक अगले आलोगे पड़ोग रहे। वो कहता है कि तुम ये सब रहने दो, ये सब का अलग ही पढ़ाई रहता है, तुम ये सबको नहीं समझेगा। तो केवल इतना जान के खुशी भेदाए जे हमरे तहाँ लेकर लोकगीत गिला केकरो ले काम नहीं के। वह कहता है कि तुम सिर्फ यही पे जान करके खुश रहो कि हमारा जो लोकगीत है वो किसी भी लोकगीत के, किसी भी भाषा के लोकगीत से कुछ कम नहीं है। गीत के डांडी और शब्दों के भाव गिलाए बताएला जे गीत गिला कौन रोसे भिंजोला है। गीत का डांडी शब्द यही सब बचता है कि गीत कौन सा रस में भींजा हुआ है। तो शैलेश इतने अच्छी तरीके से समझाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। शैलेश के कथा सुन के भूतवा हाइस उठ रहे, ओहो ते हैं ओहो आज आज गाय मोय बुझे पारलो जे हमरे गीत गिला रसका रसगुल्लाक रसे जिलपिक रोसे आर बुंदियाक रोसे भिंजल रहेला, तबे न इतना मीठा लगेला। फिर वो कहता है कि अच्छा मुझे आज समझ, समझ में आया कि हमारा जो गीत है, रसगुल्ला रोसे अर्थात कि रसगुल्ला का रस में, उसके बाद जिलपी के रस में और बूंदिया के रस में भींजा हुआ रहता है, इसीलिए ना इतना मीठा लगता है। यहाँ पे रचना थोड़ा सा आप देखिए, ठीक है, और बताइए कि, अ, जो राजकिशोर सिंह जी का जो लेखनी है वो उसमें आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। भूतवा केर चुइल कथा सुन के सोबे हंसे लायक रहे। भूतवा का इस प्रकार का कथा सुन करके सभी हंसने लग गए। भूतवा ठीक है कोई रहे हमरे पंचपरगना में नाना रोसे भिंजोल नाना रकम के लोकगीत आहे जे सुर गिला के हमरे अबूझ अपोड़ माय बहिन आर भाई बाप रा गीतकान ला, गीतकान ला खोज और शोध के विषय है के। वह कहता है जो कि हमारे अनपढ़ माँ बाप बहन सब कोई गाते हैं, वो एक प्रकार का खोज का विषय है, क्योंकि बिना किसी पढ़े हुए, बिना कुछ सोचे हुए उनके मन में जो भी आता है वो गीत के रूप में निकलना एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। क्योंकि वही आप देखेंगे हिंदी के जितने भी लेखक हैं बहुत सारे सोचने के बाद, विचारने के बाद एक गीत या फिर कविता का रचना करते हैं। लेकिन पंचपरगना के हमारे ऐसे ऐसे उस्ताद हैं जो कि स्थिति को देख करके तुरंत से पाँच मिनट में गीत बना लेते हैं। तो वो कहते हैं इतने सारे जो टैलेंट है ये एक खोज का विषय है। कोते कोते ओकर गोटा मठानटा एकदम लाल हो जाए रहे। तो उसका ये सब कहते हुए उसका मुंह पूरा लाल हो जाता है, ठीक है। शैलेश बाबू तो एकदम गंभीर हो गेलो राजा राम कोई रहे। शैलेश बाबू तो एकदम गंभीर होगा हो गया, राजा राम कहता है। गंभीर होय के बात है के यदि बेस रकम हमरे पंचपरगनिया गीत बाजना गिला केर जो खोज आर शोध होय अचंभित होएक रकम कथा बहराए। वो कहता है कि यदि हमारे पंचपरगनिया के जितने भी गीत हैं और जितने भी बाजना गीत जो भी गान है उसका अगर सही अच्छे तरीके से खोज होता है या फिर शोध होता है तो उसमें जो भी चीज़ें बाहर निकल कर आएंगे वो आश्चर्य करने वाले होंगे, अचंभित करने वाले होंगे। ऐसे बेजाय लोग जोज करे के शुरू कर आनला शैलेश कहते रहे। ऐसे में तो बहुत कोई खोज करना शुरू कर भी चुके हैं। देख दे देख हे देख इगलाक तेहे आरो दूसरा दिन चर्चा करल जाए कहे के दयाल विषयटाके बदले चेष्टा कर रहे। फिर वो कहता है कि अच्छा ठीक है, इस सब के बारे में दूसरे दिन हम लोग बात करते हैं। दयाल विषय को बदलने का प्रयास कर रहे हैं। तो याद रखेंगे कौन विषय को बदलने का प्रयास कर रहे हैं, दयाल। आज एक दोसर काम के निपटाना है और मुझे आज एक दूसरा काम है। दोसर काम कौन दोसर काम, गोपाल पूछ रहे। दूसरा काम क्या और दूसरा काम, फिर वो गोपाल पूछता है। किसको पूछता है, दयाल को, क्योंकि दयाल बीच में टोकता है और कहता है कि ठीक है शास्त्रीय संगीत, लोकगीत, लोक कथा, इन सभी को बाद में डिस्कस करते हैं, आज मुझे थोड़ा सा दूसरा काम है, मुझे दूसरा जगह जाना पड़ेगा। वह है टोलाई मनसा बाहरिया आवला कामटा। तो वो कहता है वही हेड टोला अर्थात हेड मतलब नीचे तरफ, नीचे टोला में मोनसाक बहरिया आंवला वाला जो काम है उसके लिए मुझे थोड़ा सा जाना होगा। गोटा टोला ओके डाइन कोहे रोए, सभी टोला में उसको क्या कहा जा रहा है, डाइन कहा जा रहा है। देखिए यहाँ पे कहानी को दूसरे मोड़ में मोड़ते हुए राजकिशोर सिंह जी यहाँ पे आ, यहाँ पे जो हमारे समाज में बुराइयां हैं उनकी तरफ कहानी को मोड़ देते हैं, ठीक है। गोटा टोला ओके डाइन कोई लाइक रोए, सभी टोला में वो डाइन कह रहे हैं। गोटा बसतपुरे ओकर नाम जागे लागलोक और पूरा गाँवैया मीटिंग कर रहा जे ओकर मुड़ेक चुइल गिला के कमाई के मुंडरी चांडरी करल जाओक आर दियो गाले चून काली देके गोटा गांव घुराल जाओ। वो वहाँ पे डाइन कहा जा रहा है उसको और कहा जा रहा है कि यही मीटिंग किया गया है कि उसका मूड का चूल, मुंडी का जो चूल है उसको सभी रापा देना चाहिए और मुंडरी चांडरी कर देना चाहिए, साथ में उसका गल, उसका गाल में चूना काली पोत करके पूरा गांव में उसको घुमाया जाना चाहिए। सुन के सबे गिला हचकचाए गेलोय। दयाल के कथा सुन के शैलेश के तो गोटा गाते सिड़री उठ रहे। दयाल का बात सुन करके शैलेश का गोटा गा सिड़र गया, अर्थात कि उनका रोंगटे खड़े हो गया इस प्रकार का बात सुन करके, क्योंकि किसी को डायन कहना और डायन कह करके उसका जितना सर का बाल है उसको राप देना, मुंडरी चांडरी कर देना और उसका गाल में चूना काली पोत करके पूरा गांव में घुमाना, ये चीज़ बहुत ही खराब चीज़ है, ठीक है। आइन आज के समय मेनो इगला केर चर्चा सुन के शैलेश हाई टटका हो जाए रहे। साइंस साइंस एखन कोतना अगुवाई जाए रहे, मिंतु बसतपुरे एखनो पुरना विचार शैलेश के मुँह लेक बाहर रहे। शैलेश फिर कहने लगा, आजकल भी ये सब बात सुन करके मुझे बहुत ही खराब लगता है। साइंस कितना आगे चला गया है, लेकिन बसंतपुर जैसे गांव में अभी भी ऐसा विचार चल रहा है। शैलेश के विचार जो जाइन के राजाराम कोई रहे, दुई चार लोग पढ़ले का नवा विचार अभी नो शैलेश बाबू। फिर इसका बात सुन करके राजा राम कहता है, देखिए राजा राम यहाँ पे कह रहा है, दो चार के पढ़ जाने से क्या ही हो जाएगा, दो चार पढ़ने से ही थोड़ी जो परिवर्तन आ जाएगा। पुरखौती लेख जे बिहीन लगाल जाए रहे तेकरे करगिला नो एखन चाके के पाते है। वो कहता है कि पुरखौती अर्थात कि हमारे पूर्वज जो बिहून लगाए हैं, बिहीन लगाते रहे, अर्थात कि उन्होंने जो बीज बोया है उसी का फल तो आज हमें मिल रहा है। दो चार जन आज कोई पढ़ लेगा तो थोड़ी जो परिवर्तन हो जाएगा। इस प्रकार से कौन कह रहा है, राजा राम शैलेश से कह रहा है। राजा राम की कथा सफा ताना मारोल इंगित जनात रहे। राजा राम का जो कथा बोल रहा है उसमें साफ ताना मारते हुए इंगित हो रहा है। मिंतुक इटा का बेस होई जे एकटा अबला बेटी छुआ के लंगटा कोर के गांव घुरालटा। वो फिर कहता है, ठीक है, शैलेश इस प्रकार से कहता है, तो क्या ये अच्छा होगा एक अबला बेटी छुआ को लंगटा करके अर्थात कि निवस्त्र करके पूरा गांव में घुमाना, क्या ये अच्छी बात है, क्या ये हमारी मर्यादा के खिलाफ नहीं है? इस प्रकार से वो कहता है। मोर हिसाब तो इटा एकदम बोका और अमानुष के काम होई। वो शैलेश कहता है कि मेरे हिसाब से तो ये एक बहुत बड़ा बोका अर्थात कि बोका वाला काम हो रहा है और अमानुष अर्थात कि अमानवता वाला काम हो रहा है, ऐसा वो राजा राम को कहता है। दयाल बाबू तोहरो इगला के चुपचाप देखबा और सोबा। वो कहता है दयाल बाबू तुम भी तुम्हारा टाइम आएगा तो इसको चुपचाप देखेगा और सुनेगा, कम से कम तोहरे तो रोक लगाए पड़ता, सुझाए पड़ता। शैलेश कोई रहे।
वो कहता है कम से कम तुम लोग तो इसमें रोक लगा सकता है, तुम लोग तो उन लोग को बुझा सकता है। इस प्रकार से शैलेश कहता है। दायते कानून के तोहरे सोहरी सब नाय जानाला शैलेश बाबू। वो कहता है तुम बुंडू से आए हो, शहर से आए हो, तुम इन सब का कानून कहाँ से जानेगा। दायते कानून तुम ये सब नहीं पहचानेगा। यहाँ सब केर मत टाई सुनल जाए। यहाँ पे सबका मत ही सुना जाता है, अर्थात कि गांव के जो पांच जन बैठे हुए रहेंगे सब जो मत करेंगे उसी मत को माना जाता है। कोई एक जन नहीं बोल सकता है कि ये गलत है या फिर ऐसा मत करो, ठीक है। ऐसा कौन समझाता है? राजा राम समझाता है। किसको? शैलेश को बोलता है। मोर एकला कथा टाकेर कोनो मोल नाय रही, दयाल हाई निकास करके कोई रहे। अच्छा, यहाँ पे दयाल कह रहा है कि मेरे एक जन को कहने से कुछ नहीं होता है और साथ में जितने भी गांव के लोग हैं वो जो बोलेंगे वही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत चीज़ों के बारे में पता चला और इसी प्रकार हम लोग चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। आज के इस चैप्टर में इतना ही, उसके बाद आगे के चैप्टर को शुरू करेंगे। आगे आपको बहुत ही मनोरम लव स्टोरी देखने को मिलेगा शैलेश का और किनका, वो मैं आपको बता दूंगा आगे के क्लासेस में। अभी एक प्रकार से इंट्रोडक्शन दिया गया है कि शैलेश कहाँ गया है, बसतपुर गया है, वहाँ पे किन किन से भेंट करता है, क्या क्या बारे में चर्चा होता है, उनके दोस्तों के बीच में चर्चा के बारे में बताया गया है, उनके दोस्तों के बीच में क्या चर्चा होता है। और अंत में देखिए यहाँ पे टच करके छोड़ दिया गया है कि आगे आपको कहानी में क्या मिलने वाला है। देखिए यहाँ पे एक बहुत ही बड़े हमारे जो समाज है उसमें कुरीति डायन प्रथा के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा टच करके छोड़ दिया गया है कि डायन प्रथा किस प्रकार से है, एक अबला नारी को किस प्रकार से यहाँ पे निवस्त्र करके घुमाया जाता है, उनको किस प्रकार से मूड़ का जो बाल है उनको हटा दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मुंडरी चांडरी कर दिया जाता है और किस प्रकार से उनको गांव में नंगा अर्थात कि निवस्त्र घुमाया जाता है, ठीक है। तो ये अंध अंधविश्वास के बारे में थोड़ा सा इस चैप्टर में टच करके छोड़ दिया गया है, इसके बारे में डिटेल में हम लोग आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। शुरू में मैंने जो आपसे रिक्वेस्ट किया था उसके बारे में कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। अगर आपको paid classes चाहिए तो मैं शुरू करवा दूंगा, अगर आपको नहीं चाहिए तो मैं कोशिश करूंगा कि इसी प्रकार जब भी मुझे समय मिले मैं आपके लिए वीडियो लाऊँ। अगर आपको बुक का पीडीएफ चाहिए तो मुझे contact कर सकते हैं, नीचे telegram I'd का लिंक मिल जाएगा या फिर WhatsApp भी मैंने दे दिया है, कृपया मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, ठीक है। मैसेज कीजिएगा, जो भी समस्या होगा मैं उत्तर देने का प्रयास करूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। अगर आपने वीडियो, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो ज़रूर से लाइक कर दे, और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। अगले वीडियो में हम लोग जल्द मिलते हैं। आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।